नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप लोगों का हमारी यूट्यूब चैनल जागत जानकारी में स्वाज की वडियूम बात करने वारे हैं हरियाना पुलिस के एक नया अब्डेट आया है जो कि मेल कॉंस्टेबल पे है आप लोगा एक्जाम सुरू होने से पहले एक लेटेस इ आप तक पहुंचाते रहते हैं तो यहां पर यह नोटीस जो है ओपन हो चुकी है जो की 25 तारीक को आज की दिन एनाउंस की गई है आप लगधान से देख सकते हैं तो यहां पर नोटीस में लिखा हुआ है इस इमिटेटेट देट यहां पर लोगों का यहां पर आंसर दिया जाएगा यह देखिए, पहले इन्होंने announce कर दिया है, क्योंकि इन्होंने male SI में भी यह problem देखा, इन्होंने female constable female SI में भी कोई यह problem चलने को मिली, तो इसलिए exam से पहले इन्होंने बता दिया कि normalization के basis पे ही अब यह evaluation करने वाले हैं, as the examination will be held in the multiple shift, क्योंकि multiple shift में भाई आपका 31 तारीख को है, एक को है और दो को है, तो multiple shift में, तीन shift में exam होंगे, इस वज़े से normalization यह पहले ही बता दिया कि करने वाले हैं, hence in the all examination to be conducted by Haryana Staff Selection Commission, normalization percent will be adopted while preparing result of the multiple shift exam as per the notice, इन्होंने यह बता दिया कि 21.9.2021 के जो notice है, उस हिसाब से जितने भी हर्याना Staff Selection Commission के exam होंगी, सब को normalization process से adopt किया जाएगा, एकदम confirm कर दिया गया है, तो यह notice आज के दिन आया है, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज वीडियो को like करिए, share दिये, चैनलों को subscribe करके bell icon को press कर लेजे, क्योंकि हर्यान Staff Selection Commission के तरफ से male constable GD के जितने information important notice होंगे, हम आप तक पहुचाते रहेंगे, तो अभी कब है इतना ही, आगे हम एक नया वीडियो पनाएंगे कल के दिन, उसमें आप लोगों बताएंगे कि क्या normalization सही है, की गलत है, उसको वीडियो देखने के लिए आप हमाई चैनलों को subscribe कर लिजिए, बहुत बहुत धन्यवादा लोगों, thank you very much for watching this video.